जैसा कि आप सभी जानती हैं कि दुनिया भर में कोरोना वायरस का कहर अब भी जारी है अब तक आम जंता से लेकर मशूर हस्तियां भी इस महामारी का शिकार हो चुकी है ऐसी मैं आपको बता दें कि टीवी इंडस्ट्री से लेकर बॉलिवूड इंडस्ट्री तक के सितारे इस महामारी की चपेट में आते हुए नजर आए है लेकिन फैंस के लिए अब एक और बड़ी खबर सामने आई है जानकरी के लिए आपको बता दें कि स्टाप प्लस के शो कुलफी कुमार बाजेवाला में लेड एक्टर के तौर पर नजर आए एक्टर मोहित मलिक भी अब कोरोना वाइरस का शिकार हो चुकी है जी हाँ दोस्तों जानकरी के लिए आपको बता दें कि मोहित मलिक ने खुद इंस्टेग्रेम एकाउंट पर एक पोस्ट शेयर करते हुए अपने फैंस को जानकरी दी है कि वह है कोरोना पॉजिटिव पाए गए है लेकिन साथ ही साथ आपको बता दें कि मोहित मलिक के साथ साथ उनकी पत्नी की कोरोना रिपोर्ट भी सामने आई है लेकिन जानकरी के लिए आपको बता दें कि राहत भरी खबर ये भी है कि मोहित मलिक की पत्नी प्रेगनेंट है और उनकी कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव स टीवी एक्ट्रिस अधिती जिनकी कोरोना जाँच कराई गयी है और उनकी डिपोर्ट कोरोना नेगेटिव पाई गयी है ऐसी मैं आपको बता दे कि मोहित ने अपनी इंस्टेग्रेम एककाउंट पर एक पोस्ट शेयर किया है और उसके मुताबिक सामने आएा है कि मोहित को हलका सा बुखार महसूस हुआ था और जिसके बाद उन्होंने बिना देर किये अपना कोरोना टेस्ट भी कराया जिसमें उनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटेव पाई गई लेकिन उनकी पतनी अधिती की रिपोर्ट नेगेटिव सामने आई है ऐसे मैं आपको बता जीवन को सामाने तरीके से जी सके और इस तरह से मोहित अपनी पॉरोना पॉजिटेव होने की जानकारी देते हुए नजर आए है अपने फैंस को जब से मोहित ने इंस्टेग्रेम पर इस पोस्ट को शेयर किया है तब से लगातार फैंस उनकी सलामती की दौाएं मांग रह हमारी इस खास रिपूर्ट में इतना ही तब तक कि लिए आप देखते रहे नेक्स्ट नाइन यूज